नमस्कार दोस्तो जानो टीवी में आपका हर्तिक स्वागत है यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें शेर करें और लाइक करें दोस्तो आज हम बात करेंगे नॉर्मल डिलिवरी जी हाँ अगर आप भी चाते हैं नॉर्मल डिलिवरी तो कुछ ऐसी चीजे हैं जिने आपको अपनाना चाहिए किसी भी महिला के लिए डिलिवरी के समय बहुत माने रखता है क्योंकि उसके गर में पल रहे बच्चा इस दु उसका बच्चा नॉर्मल हो वो भी बीना किसी परिशानी की इस दुनिया में आए लेकिन कई बार नॉर्मल डिलिवरी नहीं हो पाती और ऐसे में डॉक्टर को सिजीरियन विदी से बच्चे का जनम कराना पड़ता है तो चलिए आज इन वीडियो के जरीए हम जान लेते है कि ऐसी कौन सी पांच चीजे है जिन से हम नॉर्मल डिलिवरी कराई जा सकती है और जिसका सेवन हमें फायदे मनसावित हो सकता है तो सबसे पहले है अननास अननास ब्रॉनलेस नामक एंजमाई मौजूद होता है जो आपकी गरवाश्य को नरम करने में मदद करता है ऐसे मे यदि आपके 9 महिने पूरे होने वाले हैं और आपकी डिलिवरी का समय नजदिक आ रहा है तो आप अननास या उसके जूस का सेवन करना शुरू कर दें यह प्रसव पीड़ा उत्पन करने में साहिक करती है लेकिन अननास का सेवन सीमित मात्रा में ही करें गलम में पल रहे शिशू के विकास के लिए प्रोटीन और केल्शियम बहुत मायने रखता है दही में प्रोटीन और केल्शियम भरपूर मात्रा में होता है इसके अलावा दूस से बनी चीजों में मेगनेशियम फास्पोरस आदी भी बहुत मात्रा में होती है इसलिए जहां तक समभव हो सक प्रगननसी के दोरान आप दूस्ट से बनीची जो का सेवन भरपूर मात्रा में करें पालक में आरन बिटामिन फॉलेट वा अन्य मिल्डन भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं इसके सेवन से नॉर्मा डिलिवरी के संभावना बढ़ जाती है इसमें मौजूद एंटियोक्सिडेंट न केवल आपकी प्रती रोधक्षमता को बढाती है बलकि पाचन क्रिया को भी मजबूत करने में साहिता करती है डिलिवरी होने के कुछ दिन पहले से ही आप दालो और फलियों का सेवन भरपूर मात्रा में करें इसका सेवन से शिशू को होने वाले कई तरह के संकरवन से बचा हो जाता है यहां तक इसके सेवन से आपका स्वास्थ ठीक रहता है और नर्मल डिलिवली की चांस बढ़ाने में सायक हो जाता है प्रग्नेंसी में पानी का भरपूर सेवन करना चाहिए ताकि करब में पल रहे बच्चे को पानी की कमी न हो और पानी के सेवन से आपकी बोडी हाइडरेट नहीं हो इसके लावा आपके गरवाश्य को मदद भी मिलती है पानी को पीने से इसलिए आप दिन में कम सक्म आठ से 10 ग्लास पानी का सेवन जरूर करें और अपनी डिलिवीर को नॉर्मल कराएं तो दोस्तों ये